नमस्कार, आजा कोक्षिया दस्को नया पाठ्यक्रम मा रहेको पार्तिन चिकिस्षा विज्ञान राईरवेज चिकिस्षा पाठ स्वस्वर भाचन गरदाईचु सुने रा प्रतेक्रिया दिन वला स्वस्थ तनलाई खुशी मन को आधार मानींच मानीश का आपने ओसाव दानी का कारण रोग व्यादी लेश सरीर मा अनधिक्रित रुप मा प्रवेश पामशन रतिनले सारीरिक सक्ती रा मन का खुशी लुटन पोक्षन मानचे ले तेस्वाट मुक्ति पामन प्रयत्न गरच मानव शरीर मन माती आक्रमन गरने ती रोग व्यादी विरुद्ध प्रत्य आक्रमन गरी तेसलाई दमन रा समन गरन चिकिस्चा विज्ञान को प्राधर्वाब वहको मानीश जैस विज्ञान ले मानीश को तन रा मनलाई रोग मुक्त पारनी प्रयत्न गरच चिकिसा विज्ञान का एलो प्याथिक चिकिसा रा आयरुवेत चिकिसा दुई किसिम का उपचार पद्धती सबई बन्ना बड़ी प्रयेग माँ छन। चिकिसा रा आयरुवेत चिकिसा अनेक अर्था छन। रहा रोग लागना नदिना का लागी गरिने विवीत खाल का उपआये समेत् चिकिसा सब्दवेतर इसमेति चिकिसा विज्ञान का लागी आयविज्ञान सब्द कोपनि प्रयेगुन्च। चिकिछा सब्दाले रोग को मूल जरो पत्त लगायरा विवीत प्रकार का परिक्षण करी उपचार माट निर्भुल करने विदिलाई जनाऊंचा आयरिवेत सब्दा आयुस्रा विवेद मिलेर बने को हो इसको साब्धिक अर्थर जीवन को ज्यान बनने होंचा यसलाई आयरिवेत को सार का रूप मापने लेंचा जीवन को मर्म भुजेरा मानव शरीर मा रोग लागने न दिन्या वह रोग लागनो पूर्भा अपनाउन परने खानपान र रन सन लगत साबदानी मा रन अ मदद गरने विज्ञान का रूप मा पनी श्वास्त स्वास्त सेवा लाइ उपचाराक रा अपनाप को माई बने अमुजा उपचार आत्मक स्वास्था सेवागा पनी आधुनिक चिकिशा विज्ञान र आयरुवेद चिकिशा पद्धती भायका ओमियोप्याथी प्राकेचिक चिकिशा योग चिकिशा मनो चिकिशा अकुप्रेशर युनानी चिकिशा जस्ता अनिक उपचार पद्धती पनी रहे का अरब मुल्का मानिस्त्र इरानी द्वारा येगारां सताव्धितिर यो पद्धती भारतमा प्रचलन मा लाहिये को थियो भारतमा ब्रिटिस आसन का समयमा एलोप्यातिक प्रणाली शुरू भायपची युनानी प्रणाली को अउसदिय शिक्षा अनुसनान अव्यास प्रक्रियामा कमी आयो होवियो प्यातिक सब्धको अर्थ सद्रिष रोग चिकिस्षा बनने हुँँच यस अनुसार रोग का सद्रिष्वा समान लक्षण उपजाउने अउसदिय अपदार्थ द्वारा नहीं कुरही रोग को निदान गरनू बनने बुजिनच कानालाई कानाले जिक्नू पर्षा बने जई बिच को अउसदिय बिच नहीं हो बनने इसको मान्यता हो यो सिद्धान तक समान्ताले समान्ता को उपचार को मन्यतामा आधारी सच औमियो प्याथी मैं रोग निको पार्णा का लागी शुरुमा रोग बड VII. खुराग दिया रोग दियायाँ प्रविया प्राचियं चिकीस प्दति लाै अई रोग ब्याथीक प्रणालिवा पास्थते आजुनिक चिकीस प्रणाल्य लाई चिकिशाप पद्धती वन्ने भुजीन्च आम रूप मार प्रचली दाराना अनुसर डाक्टरी उपचार का नाम ले चिनिने चिकिशाप पद्धती आधुनिक चिकिशाप पद्धती वा एलोप्याथिक पद्धती हो आईरवेद चिकिशाप शास्त्रमा उपचार का आठोटा शाखाचन जसलाई अस्ठांगा आईरवेद का नाम ले चिनिन्चाँ यसमा मानव शरीरमा रूग लागने मुख्या आठंगा का उपचार बारे बड़न पाइन्चाँ आईरवेद का ती अस्ठांगा उन्न काया सल्य चिकिशा, सालाक्य चिकिशा, कौमार भृत्य चिकिशा, अगद तंत्र रसायन चिकिशा, बाजीकरन चिकिशार भूत विद्या चिकिशा स्वास प्रस्वास आड़ ज्वाणी तथा पाचन प्रणाली समंदी उपचार एबं पंच कर्म जस्ता विजिस्ट उपचार पद्धती काया चेकिछा अंतरगत परचन तेस्ताई चीरिफार गर उपचार गरीने फिस्टुला पायल्स आदी उपचार पद्धती सल्य सालाई सालाक्या चेकिछा तता प्रसवर बाल रोक्संग समंदी उपचार पद्धती लाई कौमेर भृत्य चेकिछा बनेंचा शबई प्रकार का वीज सर्पकोर टोकाया आदीमा उपचार उने पद्धती लाई अगद तंत्र बनेंचा मानिलाई निरोगी राखने बा रोक्संग लड़नी चमता बड़ाउने आयरिवेदिक पद्धती रशाइन चेकिछाओ तेशे गरी स्वस्त संतान प्राप्ती का लागी एबं सारिरिक शक्ती बा तागल बिर्दिका लागी अपनाईने उपचार बा विदी वाजी करणो यस्ताई मनोरोग्संग संबंधित उपचार का लागी बोत विद्या आयरिवेदिक पद्धती किछामा प्रचली चाँ रोगी को मन रा सारिरिक प्रकृति अन्रोग पद्धतार गरीनु पनी इसको विद्याश्ताओ आयरिवेदिक अउसदी ले आफ़ाई मा तागात्वा रसायन को पुषण प्रदान गरने विरामीर स्वस्त बेक्ति ले पनी प्रचली गरना सकने स्वस्त बेक्ति को पोशंड रोग प्रतिरोद आत्मक्चमता को विकास गरने इसको और को महत्त पुण पक्छाओ आहार बिहार आचार सम्मिताम मारपत रोगले आकरमा नगरस बनी रोग प्रतिरोगी अउसदीर आहार मा जोड़ दिनुपनी इसको विज़ेश्ताओ रोग को प्रकृति विरुद आहार मा पथ्या पथ्या को निर्देश गरी स्वस्त बेक्तिराई रोग को आकरमाटर जोगाउनुर रोगी को रोग चाणे अटमने काम इसमा हुँँचा यसमा दक्ष अचिकी सगले रोगी को नाड़ी मलमुत्र आधी अस्ट विदा अर्थात आठ प्रकार का परिक्ष्या प्रकृति विक्रिती व्यायम आधी दस विदा अर्थात दस प्रकार का परिक्ष्या बाट रोग को निदान गर्चन आधिनिक प्रक्रियावाट आयरिवेदिक अउसदी लाई परिक्षन गर्णा मात्र उपचारमा प्रयाश गर्णा सकीने हुदा निदान गर्णा सरल और सस्त तरीक आउनों इसको सवल पक्षाओ रोग नियंत्वान का साथ सते रोगलाई पूर्णा रुपा निर्मल पार्ने अनि कुनाई बने किसिमको पास्व प्रभाबाट बचावने प्रयाश गर्नों पनी इसको विशिष्ठ पक्षाओ आयरिवेत चिकिसा का देरे सकालत पक्षे उनाका साथ येसको लोग प्रियता दिनान दिन बर्दे गय को कुद उन्दा येसको बर्तमान सुन्दर वविश्य उजालो देखींच येसमा पंचकर्म आयरिवेत को महत्तपन उपचार प्रक्रियाओ शरीर को सुद्धिकर्ण एबं रोग प्रतिरोधात्मक्षे मता बड़वन का लागी येसको उपए गरिंच येसमा विविन्न पांच चिकिसा विदिको सम्रिशन उन्च येस अंतरगत भमन अर्थात् hop उपचारात्मक उल्टी विरेचन अर्थात् वस्ती अर्थात पेड समंदी चेकिस्या परचन तेस्ताई नस्य अर्थात नाग बाट आउसेदी राखर गरनी उपचार रक्षय मोक्षन अर्थात रगत भग्न दीनी उपचार समेत यस पंच कर्म मा परचन तेस्ताई आयरिवेत का अनुसार सारीर का शारीर केमा मानसिक रियाकलाव त्री दोस्पा निर्वार उंचन वात, पित्तर, कप तिरे वटामा संतुलन भयोवने मानिच स्वस्तर अंच यसमा असंतलन मानिच मिरामी पर छो ये त्री दोस्पा प्रवावक तत्व, मौसम, जलवायू, इस्थान, आयूर, मानसिक अबस्ताउन। भूस्पार गमानिच नेपाल का आयरिवेदिक महत्तो का जड़ी बूटी नेपाल को सम्रित्तिको डोगा खलना सक्चन। नेपाल बहु मुल्य रा गहत्तक रोब निको पार ने जड़ी बूटी को अजस्ट्र बनना रो रामानमा बरन बयंचर युद्धामा लक्ष्पन गायते हुदा संजी बनी बूटी नेपाल को इमालाय छेत्रमा पठाईएको प्रसंग अपनी स्मरणी अचा। अनमाले अनेको जड़ी बूटी वी संजी बनी बूटी चिननन सकेरा सिंगे पार उठारे लगेका रत्यो जड़ी बूटी ख्वाय बची रक्ष्पन लाय संचो बायको थियो एस बाटा परापुर्व काल देखिनी नेपाल आरिवेदिक जड़ी बूटी को भूश्वर ग अको समणाई मा विबिना जड़ी बूटी का लागी अउशदी अनुशन्दान कारेक्रम अगाली बढ़ी रहे को चो त्योगन विश्व बिद्यालाय अंतर गत आरिवेद क्यांपस रा नेपाल संस्विद विश्व बिद्यालाय मा पनी आरिवेद को अध्यो बहिरे को च आईरवेद चिकिशक एवम स्वास्त कर्मिको दर्ता नेपाल आईरवेद चिकिशक परिशत मा उन्च आईरवेद चिकिशा समन्दी अनुगमन गुणस्तर नियंत्रन आईरवेद चिकिशा परिशत ले करच येती उदा उदाई पने आईरवेदिक उपचार पतति मा व्यव एलो प्याथि को स्वयग लिनू पने अवस्ता चा शाथ ऐ आयरुवध उपचार का नाम मा जसले पनी आउसदी बेचनू वेडबार उने ठामा नहींद आयरुवधी बेचनू रहा तेसला ऐ रोकने को नी सम्यंत्र नाऊनू परैसरी जो पायो तेसे ले घर गर इस्वा अधिनी चिक्रिशा पद्धिकापनी विशेष्थारा सिमाचन शीटो संच उनु विशेषगी अर्थाट्डर आउसदी सजले उपलप्दा उनु मेडिकल कामसिल आउसदी बेवस्था विवाग बाटा शीकृति लेरामात्र उपचार गरना पाईनु एसका विशेष्था ह साथाई विश्वा स्वाष्था संगठन को सिक्रिती चाहिनु अर्थात एसको संगठन बल्या उनु आपतकारी नवस्तामा देरे प्रभाबकारी साबित उनु शल्यक्रिया उनु रसल्यक्रिया बाटा गमी रोग निको उनु पनि एसका विशेष्था मारेंचन एसका पाना देगी ठुला सभाई रोग निको पाना प्रभाब गारे हुनु ठुलो रोग लागनु अगी नहीं तेसला है रोकना खोब को वेवस्ता हुनु पनी एलो प्याथी पद्दती का थब बिशेश्ता हुनु यह उपचार मा दक्छा जनसक्ति को अभाब अधिनिक चिक्षा पद्दती को बहर न परी सुखाई छाईलु रोग लागना नदीनु शर्वत्तों उपाये हो रोग लागे पची मानिशले रोग को प्रक्रती अनसर बिवीन उपचार पद्दती चाहिन को विकल्प छन्दाईच अधिनिक चिक्षा बिज्यान को पर्यान पर्यायका रुपा मानने गरियेको एलोप्याथिक अउशदी को जस्तोस पार्श प्रभाग नौनेर शर्री बाटा रोग लाग पूर्णत निर्मुली करण गरिने अधिर बेदिक चिक्षा पद्दती तर्भा मानिशको आकर्षन बड़ेको छ आखनो शरीर लाई स्वस्त राखन शरीर मा रोग प्रति रोधात्मक छमता वई ब्रिदि गर्नार निरोगी जीवन सुखी जीवन को सपना साकार पारन अधिर बेदिक चिक्षा को प्रभ आजा को आवस्यक्तार समयको मार्ग बने को छ इसरी आजा आमिले कोक्षा 10 मार आएको 30 पाठ को सस्वर बाचन सुनियों इसे करें अन्या पाठ को सस्वर बाचन सुन्नक लागी यो चैनल लाई लाइक शेर सस्क्राइब करन नो भिर्षिनला बंदै आजा को पाठ बट बिदावंचु अस्ता नमस्कार सुब दिन